हेलो इस्टूड़न्स तो आज की स्टूड़ में हम डिस्कस करने वाले बैचलर ऑफ एजूकेशन बीएड के बारे में जो इस्टूड़न्स अपना फ्यूचर एज टीचर या भी प्रॉफेसर देखते हैं मतलब वो टीचर या प्रॉफेसर बनना चाहते हैं अपनी लाइफ में तो उनके लिए आज के लिए बहुत ही यूस्पूल है आज हम पूरी इसकी टीटिल के बारे में डिस्कस करने वाले हैं पहले हम इसका बेजिक टीटिल देख लेंगे कि वह इसकी इलिजिबिटी का इड करना रहता है कौनसे कोर्सिस करने चाहिए या भी कौनसी गवर्यमेंट एक्जाम हमें देनी रहती है उसकी कंप्लीट डिस्कस करने वाला हमें तो प्लीज इस वीडियो को एंटर जहू तिखेगा जो अपनी लाइफ में टीचर और प्रॉफेसर बनना चाहते है उनके सारे कंपुजन इस वीडियो में दूर हो जाएंगे तो प्लीज इस वीडियो के नीचे मुझे कमेंड करके जरूब बताएगे तो चलिए स्टार करके तो फटा फट डेख लीजिएगा बीड जिसका फुल फॉर्म है बैचलर और एजुकेशन सबसे मैं है एलेजलिटी क्या है कौन बीड में एडिमिशन ले सकता है तो सिंपल सा है जिन स्टुडन्स ने अपना ग्रेजुएशन कम्प्लीट कर लिया है मतलग अपनी बैचलर डिगी कम्प्लीट कर लिया है चाहे वो किसी भी फिल्ड में हो एनी फिल्ड में उन्होंने कम्प्लीट की हो मतलग च चाहिए वो आर्ट्स में हो या चाहिए वो साइन्स में हो तीनों फिल्ड में से कोई भी फिल्ड में अगर उन्होंने अपना बैचलर कंप्लीट कर लिया है ग्रैजुशन पूरा हुच सुगा तो वो बीड में एडिमिस्टान लेने के लिए कौलिफाइड बस इतना घ्याद जो परसंट रहें एक 50% तू 55 के बिट्विन होना बहुत जरूर है क्योंकि कहीं पर कोई कोई उस्टी में 50% कंपल सरी होते ही है और आगे भी हमें इसकी रिक्वार्मेंट होती है इसके लिया रखिया बैचलर में 50 तू 55 परसंट जरूर होने से ही है वो एस्टी और स्टी क वो है हमारा टू येर्स का बीर का कोस रहता है जिसके अंदर हमें फॉर्स सेमिस्टर में चईटी करनी रहती है इस जो नियुगे वो आप्टर टूजन 15 के बाद लागु कर लिया गया था इस को और बैटर बनाने के लिए 2015 से बाद टू येर का कर लिया गया है तो उससे प तोड़ा ध्यान से समझेगा ऐसा गवर्मेंट कोलेज के अंदर पीश अलग होती है और सेल फाइनेंस कोलेज में पीश अलग होती है गवर्मेंट कोलेज में पीश का क्राइडिरिया सिंपल है बहुत ही कम होता है I think 20,000 से लेकर 40,000 में फिनिश हो जाता है गवर्मेंट कोलेज के तर आपकी बीश की स्टड़ी कम्प्रीट हो जाती है बट जब बात आती है सेल्फ फाइनस कोलेज की जब आप अगर सेल्फ फाइनस कोलेज से कम्प्रीट करते हैं बीश तो वहाँ पर सेमेस्टर की फिश I think 15,000 के अराउंड रहती है पर सेमेस्टर के फिश तो आपकी जो फिश टू इयर की है वो 60,000 से लेकर 1,000,000 के बिटिविन हो सकती है यहां दखिए इस बात को ठीक है अब देख लीजे एडिमिशन प्रोसिस की बात करता है तो एडिमिशन जो होता है SEM as a married business ही आडिमिशन किया जाता है married बिश आप government college के अंदर आप admission ले सकते हो बट अगर government college की seat full हो चुकी या फिर आपका married में नाम नहीं आया तो आप फिर उसके बात जाकर self finance college के अंदर admission ले सकते हो जिसमें आपको fees का क्रेडिरिया पता चल गया होगा ठीक है अब बात करें तो सब्चेट देखिए अगर बीएड कर रहे हो तो आपको अपना मैं सब्चेट कौन सा रख सकते हैं उसको मैं बता रखता हूँ अगर आप बीएड कर रहे हो तो बीएड की अंदर आप जान सकते हो चाही हो हिंदी हो सब्चेट हो चाहे याए सोचलोजी हो चाहे सब्चेट को मैं बत कर वो यहाँ पर बीएड कanking कर सकता था आपको बीएड की सारी tô उसी समझ में आ गई होगी admission से लेकर BA complete करने तब की अब हम लोग मैंन बात करते है BA complete हो गया उसके बात क्या तो देखें BA complete होने के बात अब आगे teacher और professor बनने लिए क्या-क्या रिकार्णड होती है भी ध्यान से सुनिएगा मेरी information की according में आपको जानकारी दे रहा हूँ ठीक है तो देखें सबसे बीएड के बाद आप कोई course भी कर सकते हो पहले उसकी बात कर ले दो अगर आप कोई और आगी study करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो बड़ ये जरूर करना है साथ-साथ में देखें पहले कोर्स कोणसे आप कर सकते हो बीएड करने के बाद आप चाहो तो बीएड करने के बाद master degree कोई भी ले सकते हो जैसलने एजा example m.com बोला है लेकिन आप art से हो तो मे कर सकते हो कोई भी कर सकते हो या फिर आप m.ad कर सकते हो क्कुल्स के अंदर और आपके पसिंटेरी करती इस टो बिर्ण changing करता है तो बीर्ण करowing comment you can proper और अपके रिल्स कि नि're the letter as a call augak conditions को खर गॉट करता हो जुफे सिसल टो इसके लिए शब्रोशेसे उसके संपर information देने तो यह मैं अपने state wise बता रहा हूं मतलब अपने गुजरात के लेवल पर exam की में बात कर रहा हूं देहिए सबसे गला अगर class 1-2-5 का आप teacher बनना चाहते है तो आपको exam clear करने पड़ती है TET 1 TET 1 जिसका full form होता है teacher eligibility test जो primary 1-2-5 के लिए होती है अब इसके लिए जो qualification अभी ध्यान से सुनीगा PTC करना compulsory होता है B8 वालों के लिए only यह नहीं होता है PTC जिन्नोंनों की होगी 12 के बाद PTC होती है टू यह की वहीं लोग 1-2-5 में apply कर सकते है और TET की exam दे सकते है बट चिंता नहीं कीजिए बीड करने के वाले students के लिए यह 6-8 क्लास होता है जिसे हम अपर primary कहते है उसके लिए exam होती है TET 2 की exam होती है आप डारेक बीड के बाद यह exam के लिए qualify हो जाते हो teacher eligibility test जो number 2 होती है इसके लिए आपको बीड होना compulsory है बीड होना compulsory है बीड होना compulsory है चाहे वो bachelor के बाद हो चाहे एंकॉम के बाद हो मास्टर के बाद हो कोई भी हो बस बीड किया हुआ हो वो वो TET 2 की exam दिये सकता है बड़ आप में बात कहता है आपर secondary जो secondary class होता है 9-10 जिससे हम यह तार्ट की रूप में जाते है तार्ट 1 बोला जाता है जिसका फुलफों जहांपे होता है teacher aptitude test होता है अब यहां पर याद रखिए यहां पर master degree होना compulsory है सुनिये का ध्यान से मैं बात करो अलग अलग state में अलग नाम से जाना जाता है जब आप टार्ट 2 की exam clear करते हो तब आप जाके 11-12 के teacher बन सकते हो जिसके लिए भी आपको master होना जरूरी है बीड के सासा आई होब आपको उसको लिचे के लिए complete information पता चल गया होगी फिर भी कोरी रहती है कमेंट करके अब मैं आज आता हूँ मैं टॉपिक पर कॉलेज के प्रोफेसर बनना चाते है आप लोग तो कौनसी एक्जाम दीनी होगी या फिर कौनसा ऐसा कोर्स करना रहता बीड के बाद देखिए बीड के बाद आपको कमपल सरी master complete करना पड़ता है मतले आपको post graduate कोई भी कोर्स करन कमपल सरी है अगर आप कॉलेज के अंदर पढ़ाना चाते है तो post graduate degree होनी कमपल सरी चाहिए वो जो भी हो जादर commerce के students हो तो आपको income होना चाहिए समझे क्योंकि इसी के बाद आप exam दे सकते हो जो government की exam होती है teacher बनने के लिए जैसे की NET National Agility Test जो हमारी UGC की दोरा ली जाती है उसी को clear करने के बाद आप बन सकते हो junior research philosopher बन सकते हो या फिर assistant professor बन सकते हो यह exam clear करने के बाद जो national level पर होती है वहें पर state level wise भी होती है हर एक state level wise भी होती है जिसका आप लोग नाम दे सकते हो slide करके जिसे हम बोलते है state level eligibility test होती है जो हमारे state level पर होती है और यह हमारी national level पर exam ली जाती है जिसके लिए master होना टंपल सकते है और उसके बाद हम assistant professor बन सकते है या तो junior research philosophy के लिए qualify हो जाते है यह दो exam हमें देनी रहती है ठीक है तो I hope आप समझ गया होंगे कि हमको master degree किसलि ले सकते है बर इतना minimum qualification होना चाहिए college professor के लिए यहां पर school teacher के लिए तो I hope यह सारी detail थी बीएड के बाद भी क्या करना पड़ता है हमें एक professor या भी teacher बनने के लिए private teacher के लिए आसा कुछ नहीं है आप बीएड करने का कोई भी उसकुल में जाके simple पढ़ा सकते हो but government के लिए आप लाइक करो शेयर करो चैनल को सबसार नहीं करो प्लिस पहचार को जहुँ सबकर कर लिजेगा और तो क्वेरी है तो वीडियो को निचे मुझे कमेंट कर दीजेगा और कॉनसर नेस वीडियो चाहते है वो भी मुझे बताईएगा तो मिलते एसी तरह किसी निव वीडिय आप दीवें, थैंक यू